जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए नागरिक शास्त्र का मॉडल पेपर लेकर आए हैं, जो 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। बच्चों, यह जो है यूपी बोर्ड, NCERT sabhi board के स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा, क्योंकि ये NCERT है, ठीक है, और यूपी बोर्ड के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा। तो बोर्ड परीक्षा 2024 नागरिक शास्त्र पूर्णांक आपका सौ नंबर रहेगा बच्चों। समय तीन घंटे पंद्रह मिनट मिलेंगे। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के निर्धारित किया जाएगा। सभी प्रश्न अनिवार्य है। पहले बहुविकल्पी रहेगा, उसके बाद लघु उत्तरीय, उसके बाद में लघु उत्तरीय, फिर लघु उत्तरीय सेकंड प्रकार के क्वेश्चन, फिर उसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो चलिए देर न करते हुए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन को हम। सबसे पहले बहुविकल्पी प्रश्न हम लोग देखेंगे। पहला क्वेश्चन है कि शीत युद्ध का संबंध इनमें से किस गुट से संबंधित है? तो ये जो है शीत युद्ध का संबंध अमेरिका और सोवियत संघ से संबंधित है। ठीक है बच्चों, अमेरिका गुट और सोवियत गुट से संबंधित है। शीत युद्ध का महत्वपूर्ण प्रतीक है तो ये जो है बर्लिन की दीवार है। <clears throat> SAARC की स्थापना कब की गई थी? तो सार्क की स्थापना जो है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में। यहाँ सही जवाब बा हो जाएगा। सार्क क्या है दोस्तों? एक संगठन है, इसका मुख्यालय जो है नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित है। एक जो है क्षेत्रीय संगठन है। ठीक है दोस्तों, सार्क यानी जो है एक क्षेत्रीय सहयोग संगठन है। मास्ट्रिच संधि पर हस्ताक्षर कब हुई थी? मास्ट्रिच संधि पर जो है हस्ताक्षर कब हुई? तो यहाँ सही जवाब दोस्तों जो है क्या हो जाएगा? सा हो जाएगा, सात फरवरी उन्नीस सौ बानवे को। मास्ट्रिच संधि पर जो हस्ताक्षर हुई सात फरवरी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी को। शिमला समझौता कब हुआ था? तो भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में। आगे देखेंगे हम लोग, इनमें से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रारंभिक सदस्य है? तो ये जो है यहाँ हो जाएगा भारत। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत समर्थन करता है परमाणु हथियारों का, आतंकवाद का, निशस्त्रीकरण का, उपयुक्त सभी। तो भारत जो है समर्थन दोस्तों किसका करता है? निशस्त्रीकरण का, यानी जो है बिना शस्त्र का सब लोग रहें, किसी के पास शस्त्र, बड़े शस्त्र ना रहे, निशस्त्रीकरण, बिना शस्त्र के। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण सुरक्षा संबंधी उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध एवं दक्षिणी गोलार्ध के देशों में क्या होते हैं? तो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिण गोलार्ध में देशों में मतभेद पाए जाते हैं। पर्यावरण सुरक्षा संबंधी उत्तरी गोलार्ध एवं दक्षिणी गोलार्ध के देशों में मतभेद पाए जाते हैं। मेघालय राज्य की स्थापना कब की गई थी? मेघालय राज्य की स्थापना दोस्तों कब की गई थी? तो मेघालय राज्य की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि प्रथम पंचवर्षीय योजना मुख्यतः किस बात पर जो है जोर दिया गया था? तो पहली पंचवर्षीय योजना पर जो है कृषि पर जो है जोर दिया गया था। किस पे जोर दिया गया था? कृषि पर जोर दिया था, दिया गया था। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना में दोस्तों उद्योग पर जो है जोर दिया गया था। चलिए अब हम लोग लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे।
अति लघुत्तरीय प्रश्न। अति लघुत्तरीय प्रश्न जो दो दो अंकों का रहेगा। पहला है शीत युद्ध से क्या अभिप्राय है? तो बच्चों ऐसा युद्ध है जिसमें युद्ध नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है, उसे हम लोग शीत युद्ध कहते हैं। कुछ लोग सोचते होंगे शीत युद्ध, शीत माने ठंडी का युद्ध है, लेकिन नहीं बच्चों, शीत युद्ध सपराय ऐसा युद्ध है जिसमें युद्ध नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति हमेशा बनी रहती है। और शीत युद्ध किसके किसके बीच हुआ? सोवियत संघ और अमेरिका के बीच जो है हुआ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, बारह नंबर देखेंगे कि पूर्ववर्ती सोवियत संघ यूएसएसआर को अब किस नाम से जाना जाता है? तो बच्चों अब जो है रूस के नाम से जाना जाता है। अब किस नाम से जाना जाता है? रूस के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ते, ते, तेरह है कि चीन में साम्यवादी क्रांति कब हुई थी? चीन में जो है साम्यवादी क्रांति कब हुई थी? तो माओ त्से तुंग के नेतृत्व में उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ उनचास में हुई थी चीन में साम्यवादी क्रांति उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में माओ त्से तुंग के नेतृत्व में हुई थी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीश, अगला क्वेश्चन चौदह नंबर है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कितनी है तथा उसका कार्यकाल क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या जो है दोस्तों <clears throat> पंद्रह है। कितना है? पंद्रह। और न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? नौ। न से न्यायाधीश न से नौ, न्यायाधीशों की संख्या नौ है और न्यायाधीशों की संख्या कितनी है दोस्तों? न्यायाधीशों की संख्या पंद्रह है। कार्यकाल जो है नौ वर्ष का है। कार्यकाल जो है नौ वर्ष का है। आगे देखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ बच्चों ये दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसमें एक सौ तिरानवे देश हैं वर्तमान में और इसकी स्थापना जो है चौबीस अक्टूबर चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रजवाड़ों के शासकों को भारतीय संघ में शामिल होने होने के लिए मनाने समझाने में ऐतिहासिक भूमिका निभाने वाले नेता का नाम लिखिए। उनका नाम था बच्चों सरदार वल्लभ भाई पटेल। कौन थे बच्चों? सरदार वल्लभ भाई पटेल। वल्लभ भाई पटेल जो हमारे देश के पहले गृह मंत्री थे, जिन्हें हम लौह पुरुष के नाम से जानते हैं। भारतीय जनसंघ को उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में लोकसभा में कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? भारतीय जनसंघ को उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में लोकसभा में कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? तीन सीटें दोस्तों प्राप्त हुई थी। कितनी सीटें बच्चों? तीन सीटें जो है प्राप्त हुई थी। अगला है, ताशकंद समझौता कब और किन देशों के बीच हुआ था? ताशकंद समझौता कब और किन देशों के बीच हुआ था? ताशकंद समझौता कब और किन देशों के बीच हुआ था? ताशकंद समझौता दस जनवरी उन्नीस सौ छाछठ को भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था। ताशकंद समझौता दस जनवरी उन्नीस सौ छाछठ को भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई कितने समय तक प्रधानमंत्री बने थे? तो प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई जो है दोस्तों उन्नीस सौ सतहत्तर तो उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ नवासी तक, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी तक प्रधानमंत्री बने थे। प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई कितने समय तक प्रधानमंत्री रहे? तो उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर उन्नीस सौ उन्यासी तक जो है प्रधानमंत्री रहे। चलो बीस नंबर देखेंगे हम लोग। उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार को किन दो परस्पर विरोधी राजनीतिक समूहों ने समर्थन दिया? उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार को किन दो परस्पर विरोधी राजनीतिक समूहों ने समर्थन दिया? आइए इसको उत्तर देखते हैं हम लोग। उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार को भारतीय जनता पार्टी तथा वामपंथी दलों ने अपना जो है समर्थन दिया था। इसने किसने बच्चों? उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार को भारतीय जनता पार्टी, इसको बीजेपी कहते हैं, भारतीय जनता पार्टी तथा वामपंथी दलों ने अपना जो है समर्थन दिया था। अब है लघुत्तरीय फर्स्ट प्रकार के प्रश्न रहेंगे दोस्तों, जो पांच अंकों का रहेगा। जैसे उत्तरी अटलांटिक संधि संकट नाटो से आप क्या समझते हैं? अपनी आर्थिक व्यवस्था सुधारने के लिए चीन द्वारा उठाए गए किन्हीं दो कदमों का उल्लेख कीजिए। विश्व में मैकडोनाल्डीकरण से आप क्या समझते हैं, व्याख्या करें। देसी रजवाड़ों से क्या अभिप्राय है? स्वतंत्रता के समय भारत में ऐसे रजवाड़ों की संख्या कुल कितनी थी? तो हरित क्रांति के किन्हीं दो लाभों का उल्लेख कीजिए। उन्नीस सौ तिहत्तर के अनंतपुर साहिब प्रस्ताव का परिणाम का वर्णन कीजिए। यहाँ पाँच पाँच अंकों को मिलेगा। उसके बाद लघुत्तरीय दोस्तों क्वेश्चन जो है छः अंकों का रहेगा। लघुत्तरीय प्रश्न कितने अंकों रहेगा? छः अंकों का। उसके बाद में दीर्घोत्तरीय प्रश्न जो रहेगा आठ अंक रहेगा। जिस जहाँ भी अथवा लगे, अथवा में सिर्फ एक ही क्वेश्चन करना है। चलिए कुछ क्वेश्चन को दोस्तों हम लोग हल भी कर लेते हैं। आइए हल करते हैं कुछ क्वेश्चन को। देखो लघुत्तरीय फर्स्ट प्रकार क्वेश्चन आओ देख लेते हैं। भारतीय संघ में देसी रजवाड़ों के विलय में सरदार पटेल की भूमिका की व्याख्या कीजिए अथवा भारत के एकीकरण में सरदार वल्लभ भाई पटेल की भूमिका का संक्षेप में उल्लेख कीजिए। तो भारत में देसी रजवाड़ों के एकीकरण में सरदार पटेल की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण थी। सरदार पटेल पटेल ने बच्चों एकीकरण अधिनियम तथा प्रजातांत्रिकरण की विधियों द्वारा अधिकांश रियासतों को भारत में मिलाया। जूनागढ़ तथा हैदराबाद जैसी रियासतों ने भारत में शामिल होने से मना कर दिया, परंतु सरदार पटेल के राजनीतिक कौशल एवं सूझबूझ ने इन दोनों रियासतों को भारत में शामिल होने के लिए मजबूर कर दिया। यानी बच्चों पाँच सौ बासठ देसी रियासतें थी, इसको सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत में विलय किया था। देसी रियासत में होता है जो रजवाड़े होते थे। देखो देसी रजवाड़े से क्या अभिप्राय है? स्वतंत्रता के समय भारत में ऐसे रजवाड़ों की कुल संख्या कितनी थी? ये क्वेश्चन अभी जो है मॉडल पेपर में था। तो ब्रिटिश शासन के समय भारत में के दो हिस्से थे। एक हिस्से में ब्रिटिश प्रभाव वाले भारत भारतीय प्रांत थे तथा दूसरे हिस्से में देसी रजवाड़े थे। रजवाड़ों पर राजाओं का शासन था। राजाओं ने ब्रिटिश राज की अधीनता स्वीकार कर रखी थी तथा इसके अंतर्गत वे अपना आंतरिक शासन चलाते थे। स्वतंत्रता के समय भारत में लगभग पाँच सौ पैंसठ देसी रजवाड़े थे। कितने थे दोस्तों? पाँच सौ पैंसठ देसी रजवाड़े थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
भारतीय विदेश विदेश नीति के आधारभूत सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। देखो लघु सेकंड प्रकार का क्वेश्चन है। आइए देख लेते हैं दोस्तों क्वेश्चन, हम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत भारत की विदेश नीति के दो उद्देश्य बताइए, अथवा कर देगा भारतीय विदेश नीति के प्रमुख तत्वों का उल्लेख कीजिए, अथवा भारत भारत की विदेश नीति की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, भारत की विदेश नीति पर एक निबंध लिखिए। यानी कई मॉडल्स दोस्तों जो है पूछ सकता है। स्वतंत्रता के पश्चात भारत की विदेश नीति को प्रभावित करने वाले चार कारकों का वर्णन कीजिए। कई मॉडल से जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आइए बच्चों इसका उत्तर हम लोग देख लेते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत ने अपने को शीत युद्ध की खेमेबंदी से जो है अपने को दूर रखा और गुट निरपेक्षता की नीति पर चलने का जो है निश्चय किया। शीत युद्ध बच्चों आप लोग समझ गए होंगे, ऐसा युद्ध जिसमें युद्ध नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है। और शीत युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? अमेरिका और सोवियत संघ यानी रूस सोवियत संघ के साथ हुआ था। तो गुटनिरपेक्षता की नीति पर चलने का निश्चय किया। भारत की नीति है कि वह विश्व के सभी देशों के साथ समानता का व्यवहार रखे, जिससे उसके राजनीतिक और आर्थिक हितों में किसी प्रकार का जो है गतिरोध उत्पन्न न हो। भारत की विदेश नीति के प्रमुख सिद्धांत इस प्रकार हैं। नंबर एक, अपने राष्ट्रीय हितों को जो है सुरक्षित करना। नंबर दो, देश की क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के लिए हमारी सीमाओं को सुरक्षित करना, सीमा पर आतंकवाद का प्रतिरोध करना, ऊर्जा सुरक्षा, खाद्य सुरक्षा, साइबर सुरक्षा आदि। नंबर तीन, भारत की आर्थिक सफलता हेतु विदेशी सहयोगियों द्वारा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, वित्तीय सहायता एवं टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना। नंबर चार, एक दूसरे को क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का जो है पारस्परिक सम्मान, पारस्परिक आक्रमण न करना, परस्पर हस्तक्षेप न करना, समता और आपसी लाभ, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व विदेश नीति के मूलभूत सिद्धांत है। तो दोस्तों ये थे इसका आंसर।